दिली में G20 की देश मंतीयों की बैठकी शुरुआत धारमंत्री नरेंदर मोदी के एक संदेश के हुई और इस संदेश में उन्होंने कुछ बातों को साफ किया रूस युकरेंट युद्र के जिक्र किये बगेर उन्होंने युद्र का भी जिक्र किया और उसके खामियाजे का भी और ये बताया कि इस तरीके से पुरी दुनिया को खासतोर पे जो कमजोर अर्थ्विवश्टा वाले देश हैं उनको भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है और जो लगातार हम बात कर रहें जो डिवाइड की बात कर रहे हैं पश्वी देशों की और रूस चीन की उसको भी बिना नावियरों ने साफ कर दिया कि अब जो है जो असर पड़ रहा है और मुश्किले जो है वो आरे हैं चाहे खाते हो या उर्जा सुरक्षा हो इस सबकी म को विवस्था बनाई गई थी वैशिक विवस्था वो दूतिय विश्वुदि के बाद बनाई गई थी और दूतिय विश्वुदि के बाद के समय को में जो चुनौतियां थी उसको टैकल करने के लिए बनाई गई थी आज के समय में मौजूदा वक्त में जो चुनौतिया बढ़ाया है बिल्कुल उसको भी हमने आगे भी बढ़ाया है और एक जो भारत के लिए बिल्कुल यूनीक चीज है और जो दुनिया भर में जानी मानी जाती है वो है बुद्ध और गांधी की धर्टी इसकी उन्होंने बाकी कहा कि यहां पर हम शायर एक हल ढूंद सके आगे प्लिक चल रहा है और जिस तरह से नाकामी हम यूएन की एक तरह से देख रहे हैं उसका असर्ट जो वल्डिनेबल जो देश है जो आर्थिक लूप से या बाकी तरह से मजबूत नहीं है उनके उपर कितनी गुरी तरह पड़ रहा है और प्यम के भाशन का जो उनके प्रशा जो है अभी के हालात के काल पहले ही सितिक बहुत तेक नहीं थी लेकिन अभी जो हालात बने हुए यानि कोरोना के बाद और युद्ध की दोश्किती है और भी जादा ये मुश्किल हो गए लेकिन इसके हल डूंडे जा सकते हैं इसके परिणाम भी दूरगामी है पर हल भी दूरगामी होंगे और जिम्मेदारी जो है वो जी ट्विंटी देशों की है सारी दुनिया उनकी तरफ लेकिए कि वह भी जिम्मेदारी का वहिंद कैसे करते हैं और पीम ने ये भी कहा कि जो पूरी दुनिया है उसको परेक्षा इस बात को लेकर है जी जो होने वाले क्राइम हैं उसको रोकने की जिम्यदारी तो इन सब एहम मुद्दे हैं उनकी तरफ भी दुनिया की निगाह है और इन मुद्दों को टैकल करना G20 की जिम्यदारी है और इसलिए उन्होंने आपसी सहमती और एक्ता पर जोड़ दिया बिल्कुल और यही बात है कि आएगा ही आएगा पहले भी हुआ है लेकिन विकल्ब जो है भारत कुले रख रहा है ताकि बाकी मुद्दों पर भी कुल कर बात हो सकते हुआ है लेकिन देखना यह है कि आखिरकार इस थोड़ी मुलाकात के अंत में निकल कर क्या सामने आता है